Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप लोग? तो गाइज़ अभी मैं यहाँ पे आई हूँ बिग बाज़ार और इस समय बज रहे थे सुबह के 11। इस वजह से मैंने आप लोगों को गुड मॉर्निंग बोला है। वैसे ये ब्लॉग आज पहुँचेगा आप लोगों तक शाम को, क्योंकि आज ही ये ब्लॉग शाम को पहुँचना है और आज ही मैंने यहाँ पे वॉइस ओवर दिया है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो लोग न्यू हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, और जिससे कि सारा वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक तुरंत पहुंच सके। और वीडियो जैसा भी लगता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके बताना मत भूलिएगा कि वीडियो कैसा लगा, और वीडियो से जुड़ा कोई भी सजेशन हो तो आप लोग मुझे सुझाव ज़रूर दीजिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और हो सके तो आप लोगों से ये भी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स करके मुझे बताना मत भूलिएगा कि वीडियो कैसा लगा आप लोगों को। और गाइज़ अगर वीडियो अच्छा लगता है, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को अपने व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टा और ट्विटर वगैरह पे अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो इसी उम्मीद के साथ कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा, तो फिर चलिए स्टार्ट करती हूँ। और इस टाइम पे हूँ मैं kitchen में, और kitchen में अभी यहाँ पे हमने सुबह का नाश्ता वगैरह सब कर लिया था। और सच बताऊँ तो खाना भी दोपहर का हो गया था। तो दोपहर को खाना खिलाने के बाद सभी को तब हमने यहाँ इन सब चीज़ों में हाथ लगाया था। एक्चुअली में जब खाना वगैरह फैला रहता है या जूठे वगैरह जब रहते हैं तो थोड़ी दिक्कत हो जाती है। वैसे मैंने दोपहर के लंच का अभी बर्तन वगैरह मैंने नहीं धुला है, वो सारा वैसे ही पड़ा है। और आज असल में मुझे मंदिर थोड़ा सा सही करना था तो वो बस उसी को मैं यहाँ कर रही थी। तो यहाँ मंदिर को अभी मैं यहाँ घुमा रही हूँ, क्योंकि जब कलश स्थापना होता है तो कलश स्थापना पूरब और पश्चिम की दिशा में होना चाहिए। और चूँकि मंदिर का ये जो कॉर्नर है मेरे kitchen का, तो ये kitchen का कॉर्नर मेरा ईशान कोण पड़ पड़ता है। तो ईशान कोण की वजह से हमने मंदिर यहाँ रख रखा है। जब ये मकान हम लोगों ने मतलब मेरे हस्बैंड ने बनवाया था तो उसी समय मतलब आ, सभी ने बताया था कि ईशान कोण यहाँ बनेगा और यहीं पे मंदिर का होना चाहिए। तो कई जैसे कि कई लोगों ने मुझसे पूछा कि आपने मंदिर kitchen में क्यों रख रखा है, तो मंदिर kitchen में रखने का मेन रीज़न यही है। वैसे हम लोग नॉनवेज नहीं लेते हैं, शुद्ध शाकाहारी हमारे kitchen में बनता है, सिर्फ लहसुन प्याज बनता है। लेकिन जब लहसुन प्याज बनता है तो मेरी हमारी क्या मतलब हमारे पूरे परिवार की कोशिश और हम लोगों की जैसे आदत हो गई है, कोशिश ही नहीं आदत ही हो गई है कि हम लोग मंदिर से दूर ही रखते हैं, लहसुन प्याज को कभी आसपास नहीं ले जाते हैं। अब चूँकि होता है ना कि मकान चाहे जितना भी बड़ा हो, अगर हम मान लीजिए सेकंड फ्लोर पे रहते हैं तो मंदिर को हम थर्ड फ्लोर या फर्स्ट फ्लोर पे रहते हैं रखते हैं, तो फिर तो भी हम लोग भगवान जी का ध्यान नहीं रख पाते हैं। फिर अगर जिस फ्लोर पे हम लोग नहीं रहते हैं तो उस फ्लोर पे हम लोग भगवान जी के कांटेक्ट में नहीं रह पाते हैं। फिर वही होता है फॉर्मेलिटी, मुझे लगता है ऐसा कि फॉर्मेलिटी हो जाती है कि बस सुबह शाम दीपक जलाओ, भोग आरती करो, और उसके बाद भगवान जी से संपर्क नहीं रहता, ये मुझे महसूस होता है। वैसे मेरा नीचे वाला जो फ्लोर है वो बहुत बिज़ी रहता है, नहीं तो मैं चाहती तो मैं वहाँ भी व्यवस्था कर सकती थी, लेकिन मेरी मजबूरी है कि मुझे यहीं रखना है। और ऐसे दिन भर हम सुबह से लेके शाम तक का इन भगवान जी का जल बदलना, भोग लगाना और इनकी आरती वगैरह मैं समय समय पे कर लेती हूँ, क्योंकि जैसा कि मैं अकेली हूँ तो अकेली होने के नाते घर के सारे काम, kitchen, इन सब चीज़ों को देखते हुए भगवान जी के भी लिए समय निकालना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो बस इसीलिए मतलब हमने मंदिर यहाँ रख रखा है ईशान कोण होने की वजह से। तो अभी कलश जब स्थापना होगा तो पूरब पश्चिम की दिशा में होना चाहिए, जैसे पूरब की तरफ मुख करके बैठे ऐसा पूजा का स्थान होना चाहिए कलश बिठाने के लिए। तो बस वही हम यहाँ कर रहे हैं। तो यहाँ थोड़ा अभी मंदिर के अंदर की सफाई तो हमने जन्माष्टमी को किया था, पूरी डीप cleaning की थी, वो तो ब्लॉग हमने आप लोगों के साथ शेयर किया था। तो अगर आप लोग ने उस वीडियो को विज़िट नहीं किया है तो प्लीज़ उस वीडियो को विज़िट कीजिएगा। वैसे उस वीडियो को बहुत पसंद किया गया है, बहुत सराहा गया है, आप लोग एक बार ज़रूर उस वीडियो को देखिएगा। और तो इस वजह से मैं मंदिर की पूरी डीप cleaning नहीं करूँगी, मैं बाहर बाहर ही कर रही हूँ। वैसे बाहर बाहर ही करने पे भी बहुत गंदगी, बहुत धूल गर्दा निकला था, लेकिन मंदिर के पास नहीं निकला था, क्योंकि मंदिर का बाहर का एरिया भी मैं बराबर झाड़ती या पोंछती रहती हूँ, तो गंदगी उतनी नहीं थी। और मंदिर की डीप cleaning मुझे इसलिए नहीं करनी है क्योंकि मंदिर भी गंदा नहीं है। वैसे बस Navratri में कलश स्थापना से पहले थोड़ा सा मैं मंदिर की साफ़ सफाई करूँगी, तो वो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर करना है। तो यहाँ उस वाले रैक को मैंने जब हटा दिया तो बस अब उसे भी थोड़ा मैं झाड़ पोंछ दूंगी, क्योंकि अभी इतना टाइम नहीं है कि मैं इन सब चीज़ों को खूब अच्छे से धुल सकूं या साफ़ कर सकूं, क्योंकि दो ही तीन दिन बाद Navratri स्टार्ट हो जा रहा है और अभी हमारी Navratri की कोई भी तैयारी नहीं है। और क्योंकि दिक्कत ये हमारे साथ ये हो गया ना कि मुझे तीन चार दिन से कोल्ड है, फीवर भी आ रहा है, तो इस वजह से मेरा काम बहुत स्लो हो गया है और मैं मैं बहुत पीछे रह गई हूँ। तो सच बताऊँ ना तो मुझे घबराहट भी हो रही थी कि पता नहीं मुझसे होगा भी या नहीं होगा, फिर भी देखती हूँ, लगी हुई हूँ, हो पाता है कि नहीं हो पाता है। और आज सुबह हम साढ़े चार बजे तक वॉशिंग मशीन स्टार्ट किए थे और हम तो सुबह चार बजे ही आज उठ गए थे। एक्चुअली में वो प्रेशर बना रहता है, एक टेंशन बना रहता है कि नींद में भी रहो ना तो ये भी काम करना है, वो भी काम करना है, चिंता बना रहता है, तो फिर नींद भी चैन से नहीं आता है। तो चार बजे मैं उठ गई थी, बट ब्लॉग मैंने स्टार्ट नहीं किया था चार बजे, मैं बहुत लेट में स्टार्ट किया था हमने ब्लॉग, क्योंकि हस्बैंड हमारे कह रहे थे कि मेरे पास अभी टाइम है तो तुम्हें मार्केट चलना तो चलो ले चलता हूँ मैं। तो हमने सोचा कि कुछ बीच बिग बाज़ार में कुछ नया आया होगा डेकोरेशन का आइटम वगैरह तो मैं देख लूँगी। तो बस वही मैं देखने गई थी, तो मुझे कुछ ऐसा ख़ास नहीं दिखा, तो मैं बस आधी पौन घंटे में ही हम वहाँ से वापस आ गए थे। तो फिर उसके बाद सभी को खाना वगैरह खिलाया, तो उसके बाद से ये मैं कंटिन्यू यहाँ cleaning में लग गई हूँ। cleaning करने के बाद।
आ, मतलब कि काफ़ी काम हो जाता है। वैसे आज सुबह चार बजे से लेके शाम के चार बजे तक बारह बजे मतलब बारह घंटे तक बारह बजे नहीं बारह घंटे तक कमर तोड़ जी तोड़ मेहनत हुआ, लेकिन फिर भी मैं मतलब मेरा काम पूरा नहीं हो पाया। मैं तो यही सोच रही हूँ पता नहीं हो भी पाएगा या नहीं। तो उधर kitchen का काम फिनिश करने के बाद जितना मुझसे बन पड़ा मैंने किया। मैंने पूरा आज नहीं किया है क्योंकि इस टाइम बज रहे हैं शाम के तीन। तो अभी वही मैं सोच रही थी कि आजकल शाम भी जल्दी हो जाता है। आप लोगों ने शायद नोटिस भी किया होगा ना कि पाँच सवा पाँच बजे तक तो अब दिन बिल्कुल डूबने लगता है। तो उसी टाइम दीपक जलाने का टाइम होता है। तो बस दो घंटे के अंदर मुझे बाकी काम भी फिनिश करना था। दीपक जलाने के पहले, संध्या आरती के पहले बाकी काम फिनिश करना था। तो इधर मैं जब कमरे में आई तो बच्चे बैठ के अपना पढ़ रहे थे, सारा चीज़ यहाँ फैला के रखा उन लोगों ने। तो अभी यहाँ देखिए मैं दो बार ऊपर से कपड़े ला चुकी हूँ, ये तीसरी बार मैं लेकर आ रही हूँ। तो अभी मैं इन्हें फोल्ड करूँगी। अभी मेरा kitchen में बर्तन वगैरह भी पड़ा है धुलने के लिए। तो उसके पहले हमने सोचा कि मैं पहले झाड़ू लगा लेती हूँ, क्योंकि जब धूल गर्दा ज़्यादा पड़ा रहता है ना तो पैर में <laughs> मतलब चिप चिप करता है तो कुछ अटपटा सा लगता है। तो बस मैं यहाँ पे झाड़ू लगा ले रही हूँ। झाड़ू लगाने के बाद फिर मैं आप लोगों से मिलती तो चलिए अब हम पहुँच गए हैं kitchen में। kitchen में बर्तन वगैरह क्लीन करने के बाद फिर अभी मुझे थोड़ा सा और काम था क्योंकि आधे घंटे मुझे लग गए हैं झाड़ू लगाने में। तो गाइज़ आप, मैं तो आप लोगों से पूछना भूल ही गई कि आप लोग कैसे हैं, प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके बताइएगा। और Navratri की तैयारी आप लोगों की कैसी चल रही है और Navratri की तैयारी के पहले जो cleaning या मंदिर की साफ़ सफाई या मंदिर का सजावट मैं करूँगी वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और हाँ, आप लोग से एक बात ये कहना था कि मुझे कमेंट्स बहुत आ रहे हैं कि मुझे फुल टाइट फेस कवर करके, वो दुपट्टा कवर करके मुझे वो बनाना था cleaning का ब्लॉग। तो ऐसा है सिस्टर, मुझे इधर तीन चार दिन से काफ़ी तेज़ कोल्ड हो रखा है। आप शायद मेरी आवाज़ से पहचान मतलब आप लोगों को लगता भी होगा, तो अगर आवाज़ क्लियर नहीं भी आता होगा तो प्लीज़ उसके लिए सॉरी, आप लोग माफ़ कीजिएगा, मैं माफ़ी चाहती हूँ आप लोगों से। तो जब मेरा फेस कवर वाला वीडियो आ, मतलब बहुत जल्द आप लोगों तक पहुंचेगा। एक्चुअली में कोल्ड होने की वजह से बिल्कुल मतलब जैसे कि ना, नाक वगैरह <laughs> जाम है मेरा, और आवाज़ भी कुछ बैठा बैठा है, तो इस वजह से मैं नहीं बना पा रही हूँ। हमने वैसे एक बार ट्राई किया था तो मुझसे हो नहीं पाया, तो मैंने उसको छोड़ दिया है। तो बहुत जल्द मैं आप लोगों के साथ वो वीडियो शेयर करूँगी। वैसे हमने सोचा ना कि जब हम मंदिर वगैरह क्लीन करेंगे तो फिर ज़रूर आप लोगों के साथ उसको शेयर करेंगे, बट मुझसे हो नहीं पाया। तो ये आप देखिएगा, ये जो दरी है, ये दरी अभी हम दो दिन से इसको छत पर धूप दिखा रहे थे। तो ये कॉटन का बेडशीट है, जब बच्चे छोटे थे हमारे तो ये मैं बेडशीट लगाती थी। अभी इस बेडशीट से बिल्कुल मन भर गया। वैसे इसका कलर बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ है और ये कॉटन का है तो ये बहुत मजबूत भी है। तो हमने सोचा कि ले आओ मैं आज इस पे कवर लगा देती हूँ, क्योंकि ये दरी अभी पिछले साल ही हमने लिया था। ठंडी में जब फर्श पे ठंडा, क्योंकि टाइल्स का फर्श है ना तो बहुत ठंडा हो जाता है, पैर नहीं रखते बनता है। तो हमने कहा इसे मैं पहले ही सिल देती हूँ। और अभी चार बजने में टाइम बाकी था तो मैंने कहा कि ले आओ मैं इसको भी जल्दी जल्दी कर देती हूँ। मैंने सोचा कि दस पंद्रह मिनट लगेगा, लेकिन आधी पौन घंटा इसमें लग गया है, लग गया था मुझे इसको सिलाई करते और एडजस्ट करते समय। तो गाइज़ आज का ब्लॉग मैं अब यहीं बस एंड करूँगी। मिलती हूँ फिर अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।